आज हम बनाएंगे घर पर ही मार्केट जैसा खट्टा मीठा Aam papad. दो चीज़ों से हम ये Aam papad बनाकर तैयार करेंगे और इसको आप लॉन्ग टाइम तक स्टोर भी कर सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, उंगलियां दिख रही हैं, इतना ट्रांसपेरेंट है ये, इतना पतला हमारा ये आम का पापड़ बनकर तैयार हुआ है। और इसको आप एक साल के लिए स्टोर भी कर सकते हो। खाने में बहुत ही tasty बनेगा और ये कच्चे आम से ही हम ये आम पापड़ तैयार करेंगे। बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं बनेगा, एकदम सूखा ड्राई ड्राई ये हमारा आम पापड़ तैयार होगा। तो वैसे भी मार्केट में बहुत ही बढ़िया बढ़िया आम आ रहे हैं, आम का सीज़न चल रहा है, तो आप भी लेके आइए। और Aam papad और भी ढेर सारी रेसिपियां हैं जिनको आप आम से बना सकते हो। तो Hello Friends, अगर हमारा वीडियो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर recipe पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो ये देखिए, मैंने ले लिया यहाँ एक किलो आम, अच्छे से धो लिया था, अच्छे से साफ़ कर लेना है। उसके बाद इनके आगे का जो पार्ट है ना, इसको हम हटा देंगे। और अब हम ले लेंगे एक कुकर और इसमें मैं ये सारे आम डाल दूँगी। हल्का सा पानी का छींटा मारना है जिससे कि इसमें आम है वो नीचे लगे नहीं और इनको पकने तक हमें एक सीटी लगानी, एक सीटी में ही पककर तैयार हो जाते हैं। तो देख सकते हो ये पक चुके हैं। अब मैं इनको निकाल लूँगी और अभी ये थोड़ा गर्म है, थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए, मैंने एक प्लेट में निकाल लिए और अब हम इनका जो पल्प है ना वो निकालना है हमें। तो इस तरह से आपको ले लेना है, एक थाली प्लेट में कुछ भी ले सकते हो। और फिर इस तरह से हम एक स्पून लेंगे और स्पून की सहायता से हम इसका पल्प है वो निकाल लेंगे। इस तरह से स्पून से निकालोगे ना फ्रेंड्स तो इजीली आपका ये पल्प है वो पूरा निकल आएगा, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। तो इस तरह से जो सारे आम हैं उनमें से मैं ये पल्प है ये निकाल लूँगी। तो देख सकते हो, ये देखिए ऐसी स्पून होगी ना तो उससे इजीली निकल आएगा। देख सकते हो बिल्कुल भी गुठली में नहीं रहा है। तो मैंने ये सारा पल्प है वो निकाल लिया है। अब हम ले लेंगे एक मिक्सिंग जार और इसमें हम ये सारा पल्प है ये डाल देंगे। अब हमें इसका एकदम बारीक पेस्ट बनाकर ले आना है। पानी वानी कुछ नहीं डालना है, बिना पानी के ही ये अच्छे से पीसकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ये सारा इसमें डाल दिया है। अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम ये पल्प है ना ये डाल देंगे। देख सकते हो मैं पीस कर ले आई हूँ, एकदम क्रीमी जैसा लग रहा है। तो इसी तरह से एकदम फाइन पेस्ट बनना चाहिए। तो ये सारा मैं इस कढ़ाई में डाल दूँगी।
तो ये देखिए इस तरह से डालने के बाद अब हम इसको रखेंगे गैस चूल्हे पर। तो अभी मैं इसको एक से दो मिनट ऐसे ही पकाऊंगी, क्योंकि इसमें जो थोड़ी पानी की मात्रा है ना तो वो हट जाए। तो बस लगभग दो मिनट के आसपास हमें इसको पका लेना है। तो देख सकते हो ये लगभग दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। तो ये यहाँ हमारा एक किलो आम था, तो इसमें गुठली गुठली और जो छिलका है वो निकल के लगभग 800 ग्राम के आसपास ये रह गया होगा। तो इसमें हम 400 ग्राम गुड़ डाल देंगे। जितना आपने आम लिया है ना उसका हाफ आपको गुड़ डालना है। अगर आम ज़्यादा खट्टा है तो आप इसमें 500 ग्राम के आसपास भी गुड़ डाल सकते हो। अगर आप गुड़ से बनाना नहीं चाहते हो तो आप इसमें इस जगह पर इतनी ही चीनी भी डाल सकते हो। लेकिन गुड़ के साथ बनाओगे ना तो गुड़ के साथ क्या है, एक तो कलर अच्छा आएगा, दूसरा टेस्ट भी और भी अच्छा आएगा। तो ये देखिए अब मैं इसको पका लूँगी। अब हमें पकाना कब तक है, जब तक कि ये एकदम से थिक ना हो जाए या फिर जमने जैसी कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाए। तो अब हमें इसको पकाना है, लेकिन चलाना बंद नहीं करना है क्योंकि नीचे ये बहुत जल्दी लगेगा। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी स्वाद अनुसार नमक और अब हमें इसको पका लेना है। तो फ्रेंड्स अगर हमारी रेसिपी आपको थोड़ा बहुत भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो देख सकते हैं एकदम थिक हो चुका है, आपको मैं दिखा रही हूँ। जैसे गिर रहा है ना तो एकदम चाशनी जैसा लग रहा है। फ्लेम ऑफ कर दी और अब हमने ये कढ़ाई है नीचे उतार ली। वन फोर टी स्पून डाल दी हमने इसमें हींग और ये मैं डाल रही हूँ भुना हुआ जीरा हाफ टी स्पून, क्योंकि हींग डालोगे ना फ्रेंड्स, हींग से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अच्छे से मिला लेंगे। और अब मैं इसमें डालूँगी काली मिर्च पाउडर। तो हाफ टी स्पून मैंने ब्लैक पेपर डाल दिया है। अगर आप इनमें से जो भी चीज़ पसंद नहीं करते हो तो वो स्किप भी कर सकते हो, लेकिन मैं इसको बिल्कुल मार्केट जैसा बना रही हूँ इसलिए इसमें लाल मिर्च वगैरह कुछ नहीं डाल रही, बस सिंपल सी यही चीज़ें डाल रही हूँ। तो ये देखिए अब ये एकदम जमने जैसी कंसिस्टेंसी में आ गया है। अब हम एक ट्रे या फिर प्लेट, थाली जो भी अवेलेबल हो वो चीज़ ले सकते हो। उसको ऑयल से हम हल्का सा ग्रीस कर देंगे जिससे कि इसमें नीचे चिपके नहीं। तो ये देखिए मैंने ट्रे में लगा लिया है। अब हम इस तरह से लेंगे और इसमें ये बैटर डाल देंगे। तो ये देखिए इस तरह से डालना है और फिर स्पून की सहायता से आराम से फैला देना है। पहले तो आपको इस तरह से घुमाना है, जितना फैला है उतना फैल जाना है। अगर जैसे नहीं फैल रहा है तो फिर आपको क्या करना है, एक स्पून ले लेनी है और स्पून की सहायता से जितना आपको पतला चाहिए उस हिसाब से आपको इसको फैला देना है। तो देख सकते हो मैंने फैला दिया है। आप इसके जो थिकनेस है वो भी देख सकते हो, जो ट्रे में फ्लावर थे ना वो भी दिख रहे हैं। इतना पतला मैंने ये पापड़ तैयार किया है। अगर आपको मोटा पसंद है तो आप मोटा भी बना सकते हो, लेकिन मैं इसको बिल्कुल मार्केट जैसा तैयार करूँगी।
तो ये देखिए मैंने थाली, प्लेट सारी चीज़ों में इसी तरह से लगा लिया है। तो इस तरह से हम बिल्कुल एक जैसा कर लेंगे, अच्छे से स्प्रेड कर देना है। और अब हमें इसको धूप में सुखा सुखाना है। तो धूप में आप पूरे दिन की धूप में आराम से अच्छे से सूख जाएगा। आप चाहो तो फ़ैन की हवा में भी सुखा सकते हो, लेकिन फ़ैन की हवा में अगर सुखा रहे हो तो लास्ट में आपको फिर दो घंटे की धूप लगानी ज़रूरी है, क्योंकि धूप में लगा दोगे ना तो आपका जो पापड़ है ना ये चिपचिपा नहीं बनेगा, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तो आपको धूप तो लगानी है, लेकिन अगर आप पूरे दिन फ़ैन में सुखा रहे हो तो दो घंटे की धूप लगा दो, या फिर आप पूरे दिन धूप में भी सुखा सकते हो। तो ये देखिए मैंने ये पूरे दिन धूप में सुखाया है। अब हम नाइफ की सहायता से साइड में से थोड़ा सा हटा लेंगे, जिससे कि इससे आसानी से निकाल सकें। अब हम इस तरह से इसके किनारे पकड़ेंगे। ये देखिए पतला ज़्यादा है तो ये देखिए इस तरह से हम धीरे धीरे उठाते हुए लाएंगे ना, ये अपने आप ही थाली को छोड़ते हुए आएगा। बहुत ही आसानी से छूट जाता है फ्रेंड्स, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो देख सकते हो कितना ट्रांसपेरेंट है, मेरी उंगलियां दिख रही हैं, मेरा हाथ दिख रहा है। तो इसी तरह से आप भी ये तैयार कर सकते हो। तो ये सारी प्लेट हैं, उनसे मैं हटा लूँगी। और अब हमें इसके पीसेज कट करने हैं। तो पीसेज आपको जैसे पसंद हो उस हिसाब से कट कीजिएगा। मैं यहाँ बिल्कुल मार्केट स्टाइल बना रही हूँ, तो मार्केट जैसे ही मैं इसके पीसेज कट करूँगी। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसके पीस कट कर लेने हैं। आसानी से हो जाते हैं फ्रेंड्स नाइफ की सहायता से, या फिर आप जो पिज़्ज़ा कटर होती है ना उससे भी कट कर सकते हो। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। ये साइड के किनारे हैं, ये पहले हम हटा लेंगे। और ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही tasty हमारे ये पापड़ बनकर तैयार हुए हैं फ्रेंड्स, एकदम ग्लास की तरह चमक रहे हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप भी बना सकते हो और इनको एक साल के लिए स्टोर भी कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने सारे पापड़ हैं वो काट लिए हैं। आप चाहो तो इस तरह से रोल करके भी बना सकते हो। इस तरह से रोल कर करके कोई भी डब्बे में आप बंद करके रख सकते हो। अब मैंने यहाँ ले लिया है अमचूर पाउडर। तो इस तरह से हम लेंगे और अमचूर पाउडर में हम डिप करेंगे, क्योंकि आपको मैंने पहले ही बताया था मार्केट स्टाइल में बना रही हूँ। तो आप जब मार्केट का लेके आओगे ना तो आप उसको देखना, उसमें ऊपर अमचूर लगा हुआ होता है। तो इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा अमचूर लगा के और फिर इसको कोई भी एयर टाइट डब्बे में बंद करके रख देना है। तो फ्रेंड्स देख सकते हो कितना बढ़िया हमारा ये पापड़ बनकर तैयार हुआ है। खट्टा मीठा बहुत ही tasty, बच्चों को तो बेहद ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स आप भी ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें ज़रूर बताइएगा। कोई भी डाउट हो।